जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी और कुंभ राशि के लिए साल का अंतिम महीना, जाता जाता महीना कैसा रहने वाला है, यानी दिसंबर का महीना कुंभ राशि के लिए कैसा रहेगा, कैसी रहेगी कुंभ राशि की धन की, स्वास्थ्य की, उनके परिवार की स्थिति, उनके दाम्पत्य जीवन, उनके प्रेम की स्थिति, व्यापार की स्थिति, इसके बारे में मित्रों इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम कुंभ राशि के स्वास्थ्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो कहीं ना कहीं वार्षिक कुंडली के अंदर और मंथली कुंडली के अनुसार, यानी कि जो एक दिसंबर 2024 को कुंडली बनी है उसके अनुसार शनि आपकी राशि में ही है और अभी-अभी 15 नवंबर को मार्गी हुए हैं, यानी कि अभी अभी शनि सो के उठे हैं, सीधी चाल में गए हैं। तो कहीं ना कहीं आ, आपको थोड़ा सर्दी से या मौसमी मौसम से थोड़ा परहेज करना पड़ेगा। सर्दी के से संबंधित डिसीज़ आपको बढ़ सकती है, यानी श्वास की प्रॉब्लम, लंग्स की प्रॉब्लम, फेफड़ों की प्रॉब्लम आपको रह सकती है, या हाथ पैरों में दर्द ठंडियों के कारण आपको रह सकता है। तो थोड़ा व्यायाम, एक्सरसाइज पे बल दें, नहीं तो सर्दी आपको जकड़ लेगी, याद रखिएगा। क्योंकि शनि अभी अभी जागृत हुए हैं तो थोड़ा सा आपको क्या आपको अपने इंजन को चलाना पड़ेगा। कहते हैं ना, कोई गाड़ी अगर रुक जाती है तो एकदम से, काफ़ी महीनों से रुकी हुई होती है कोई गाड़ी, तो एकदम से चाबी मारने से वो आ, स्टार्ट नहीं होती, उसे धक्का देना पड़ता है। इसी प्रकार से अभी शनि बहुत दिनों से रुका हुआ है, अब उसको स्टार्ट करने के लिए आपको शारीरिक एक्सरसाइज, व्यायाम, वॉकिंग, योगा करना पड़ेगा। और ये जो दिसंबर का महीना है इसमें करिएगा, नहीं तो आपके हाथ पैर जकड़ जाएंगे, आपको श्वास की प्रॉब्लम, इस तरह की समस्या रह सकती है। यानी हेल्थ के लिए वैसे ठीक है अगर आप व्यायाम करते हैं तो। धन की स्थिति के बारे में हम कुंभ राशि के बारे में बात करें तो धन की स्थिति में राहु बैठे हैं द्वितीय भाव में, तो कहीं ना कहीं मिली जुली सी रह सकती है। दिसंबर का महीना मिला जुला रहेगा। एक तारीख से लेकर इकतीस, एक तारीख से लेकर तेईस दिसंबर के बीच में धन की स्थिति काफ़ी अच्छी है। रुका हुआ धन भी आपको प्राप्त होगा, सैलरी भी आपको प्राप्त होगी, कुछ एक्स्ट्रा वर्क भी आप करने वाले हैं, कुछ मित्र कोई प्रोजेक्ट लेके आएंगे वो भी आप करने वाले हैं, कुछ शेयर में भी हल्का फुल्का निवेश करेंगे उसमें भी छोटा मोटा लाभ होता हुआ नजर आएगा। कुल मिलाकर टुकड़ों में धन मिलता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन धन मिलेगा। यानी तेईस दिसंबर तक स्थिति अच्छी है। लेकिन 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 चौबीस दिसंबर से इकतीस दिसंबर ये जो दिन है, छः सात दिन, इस इसमें आपको भीड़ भाड़ वाली जगह पे अपनी चीज़ों का ध्यान रखना है। चोरी का योग, गुम होने का वस्तु या उसका नुकसान होने का योग नजर आ रहा है, यानी धनानी के आपके इन सात दिन योग बनते हैं। यानी ये साल का अंतिम जो सात दिन है वो आपके धन के लिए भारी हो सकते हैं, याद रखिएगा। बात करें परिवार भाव की, तो परिवार भाव दिसंबर में कैसा रहेगा? बृहस्पति यहाँ विराजमान है और बृहस्पति और सूर्य का समसप्तक योग बन रहा है, यानी बृहस्पति चतुर्थ भाव में, सूर्य दशम में और आमने सामने समसप्तक योग बना रहे हैं। यानी कि परिवार के साथ में आ, शादी समारोह में दिसंबर में जाने का मौका मिलेगा या तीर्थ यात्रा में जाने का योग मिल बनता है। तो ये समसप्तक योग तीर्थ यात्रा भी दिसंबर में बना रही है और किसी शादी समारोह बर्थडे पार्टी में भी आप जा रहे हो तो परिवार के साथ में दो जगह आप जा सकते हो, उसके योग बना रहे हैं। परिवार की स्थिति अच्छी ही रहेगी। साथ ही साथ कुंभ राशि के संतान के बारे में बात करें तो संतान भाव के स्वामी बुध हैं, बुध दसम स्थान में बैठे हैं, सूर्य के साथ बैठे हैं, बुध आदित्य योग बना रहे हैं। तो कुल मिला के चाहे छोटी संतान हो या बड़ी संतान हो, दिसंबर का महीना बुध आदित्य योग बना रहा है। तीन बड़े लाभ संतान को मिल सकते हैं। पहला, उनकी किसी एक्टिविटी, किसी खेल को ज्वाइन करने में, किसी कंपटीशन को ज्वाइन करने में, किसी एक्टिविटी को ज्वाइन करने में छोटी या बड़ी संतान को कोई मेडल, अवार्ड, कुछ ना कुछ चीज़ें मिल सकती है, उसके योग नज़र आ रहे हैं। दूसरा, करियर विद्या के लिए दिसंबर का महीना बहुत बेस्ट है। जो भी प्रयास आपकी संतान करेगी उसके अच्छे रिजल्ट आते हुए नजर आएंगे। और संतान के जो ट्यूटर है, जहां आपने ट्यूशन लगाई है, वो भी तारीफ करते हुए दिसंबर में नजर आएंगे कि भाई अभी आपके बच्चे की एकाग्रचित्ता अच्छी बढ़ गई है, ऐसा सुनते सुनते हुए आप नजर आएंगे। साथ ही साथ संतान के साथ में 20 दिसंबर के बाद नदी पहाड़ों की यात्रा के योग भी नजर आ रहे हैं। तो संतान का की पक्ष जो देखा जाए तो दिसंबर में कुंभ राशि का अच्छा है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वाले, उनकी जो नौकरी करते हैं, चाहे गवर्नमेंट जॉब करते हैं चाहे प्राइवेट जॉब करते हैं, भाई दिसंबर का महीना कैसा रहेगा? तो नौकरी भाव में कर्क राशि नीच राशि के मंगल बैठे हैं, यानी नौकरी के लिए जाता हुआ जो महीना है ना मित्रों, वो मिला जुला सा रहेगा। यानी कि एक तारीख से लेकर और 12 दिसंबर तक आपके वाद विवाद बहुत होंगे। आपको काम को लेकर मित्रों से वाद विवाद हो सकते हैं, काम को लेकर आपके सीनियर से आपके वाद विवाद हो सकते हैं, काम में भी गड़बड़ी होगी, आपके हिस्से का काम किसी और को दिया जाएगा, उससे भी आपको थोड़ा निराशा होगी। साथ ही साथ जिस काम में आप, जिस प्रोजेक्ट में आप लगे हुए हैं उसमें वो प्रोजेक्ट छीन के किसी को दिया जा सकता है, उससे भी आप थोड़ा परेशान और निराश हो सकते हैं। यानी 12 दिसंबर तक थोड़ा परेशान रहेंगे। 13 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर में आपकी सेल्स अच्छी होती हुई नजर आ रही है, रुकी हुई सेल भी आपकी होती हुई नजर आ रही है और मित्रों के साथ में पार्टी समारोह में जाने का प्लान भी आप बना सकते हैं। तो कुल मिला के आधा महीना तो आपके लिए भाई स्ट्रगलिंग वाला है और आधा महीना बहुत अच्छा है। तो नौकरी के लिए प्लस माइनस मिला जुला ये दिसंबर का महीना रहेगा। अब बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। तो दाम्पत्य जीवन में भाई आ, कहीं ना कहीं कुंभ राशि का बुध आदित्य योग बन रहा है, सप्तम के स्वामी दसम स्थान में बैठे हैं, सूर्य और बुध दोनों बैठे हैं, तो बुध आदित्य योग बन रहा है। तो दाम्पत्य जीवन में चाहे कुंभ राशि वाले प्रेमी प्रेमिका हो, चाहे पति पत्नी हो, तीन घटनाएं भाई आपके जीवन में, आपके पार्टनर के जीवन में दिसंबर में घटती हुई नजर आ रही है। पहला, आपके पार्टनर के करियर में अच्छी सेल होती हुई नजर आएगी।
जिस प्रोजेक्ट में वो लगे हैं कि ये प्रोडक्ट मुझे मिल जाए, मेरा मनपसंद प्रोजेक्ट है, तो दिसंबर में वो मिलता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही साथ जो पार्टनर मैनेजमेंट से चाह रहा है कि मेरी ये डिमांड पूरी की जाए, तो सीनियर मैनेजमेंट आपके पार्टनर का दिसंबर में कुछ इच्छा पूर्ति करते हुए भी नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ रिलेशनशिप भी बहुत अच्छा रहने वाला है दिसंबर के महीने में, और पार्टनर के साथ में 20 तारीख के बाद नदी, पहाड़, समुद्र की यात्रा भी आप करने वाले हैं। तो कुल मिला के दाम्पत्य जीवन के लिए कुंभ राशि के लिए दिसंबर का महीना बहुत अच्छा है। अब बात कर लेते हैं व्यापारी वर्ग की, यानी व्यापारियों के लिए दिसंबर का महीना कैसा रह सकता है, दिसंबर के महीने में कैसी स्थिति रहेगी। उससे पहले मैं बात करूं मित्रों, आ, हम साप्ताहिक राशिफल आपके लिए अपलोड करते हैं, मंथली राशिफल अपलोड करते हैं, और कमेंट में आप लिखते हैं, कुछ दो भागों में कमेंट आते हैं मित्रों। पहला वो लोग होते हैं जो कहते हैं कि जो आप हमारी राशि के बारे में नेगेटिव बताते हैं वो हंड्रेड परसेंट होता ही होता है, उससे बच नहीं सकते। और एक वर्ग ये बोलता है कि गुरुजी आप जो पॉजिटिव बताते हैं वो होता ही होता है, याद रखिएगा। तो पॉजिटिव और नेगेटिव वाले दोनों वर्ग अलग अलग हैं। तो ये जनरल प्रेडिक्शन है, मैं आप दोनों को बता दूं, हमेशा घटित नहीं होगी, होती है तो भारी कृपा है, लेकिन हमेशा घटित नहीं होगी। यदि आपको बिल्कुल एक्यूरेट मेरे द्वारा जानना है तो seven two one zero one two four two eight nine ये जो व्हाट्सएप नंबर आ रहा है ना, इस पर कॉल नहीं करना, कॉल हज़ार आती है, उतनी कॉल उठाई नहीं जा सकती। आप व्हाट्सएप करें, व्हाट्सएप पे नाम, date of birth, time of birth, place of birth भेज के अगर आप मुझसे क्या काम है, आपको मुझसे कुंडली दिखवानी है तो व्हाट्सएप करना है। उसके बाद हल्की सी हमने दक्षिणा रखनी है। यूट्यूब की हिस्ट्री में सबसे कम दक्षिणा हमारे संस्थान की, वो पे करके उसकी स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा। बहत्तर घंटे की में आपसे संपर्क साधा जाएगा, आपको कॉल किया जाएगा हमारी ओर से और आपकी कुंडली बताई जाएगी और आपको उपाय दिए जाएंगे। और उपाय कर लेना, फिर मुझे बताना कि आपके चीज़ें जीवन बदला कि नहीं बदला, ये आप बता रहिएगा, पहले उपाय कीजिएगा। चलिए आप व्यापारियों के बारे में बात कर लेते हैं तो दिसंबर का महीना बहुत ही अच्छा है। पहला कुछ अच्छा भी है, कुछ खराब भी है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, लेकिन तीन घटनाएं तो शुभ हैं और एक खर्चा है। पहला, दिसंबर के महीने में सरकारी रुका हुआ काम आपका बनता हुआ नजर आ रहा है, सरकारी कोई काम आपको मिल सकता है। दिसंबर के महीने में नया कोई काम किसी मल्टीनेशनल कंपनी से आपको मिल सकता है। दिसंबर के महीने में अच्छी सेल होती हुई नजर आएगी। तो कुल मिला के दिसंबर का महीना आ, सारे तनाव से मुक्ति वाला है। लेकिन दिसंबर के महीने में चंद्रमा भी बुध के साथ बैठे हैं और बुध चंद्रमा की साथ में आपस में शत्रुता है, तो सरकारी घटनाएं दिसंबर में दो होती हुई नजर आएगी। यहाँ पर सरकारी रुका हुआ फाइल, पुराना रुका हुआ काम तो आपका दिसंबर में बनने की न्यूज़ आपको मिल सकती है या बन सकता है। वहीं पर दिसंबर के महीने में आपको जीएसटी या कुछ इनकम टैक्स या कुछ सरकारी भुगतान भी करना पड़ सकता है, ये थोड़ा नेगेटिव है। लेकिन अदरवाइज देखा जाए तो दिसंबर का महीना आपका लाभकारी ही व्यापार दुकानदार वालों के लिए रहने वाला है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी। आजकल हमारे पास बड़े संस्थान में फ़ोन आ रहे हैं कि गुरुजी इस नंबर से हमें व्हाट्सएप आया है, इस नंबर से हमें कॉल आया है, आपका नाम ले रहे हैं और नंबर अलग है। तो मैं आपको बता दूं, इस तरह के प्रलोभन में बिल्कुल ना पड़े। और आपको के सामने ये प्रस्तुत नंबर है, देख लीजिएगा, यही नंबर हमारे हैं। वैसे यूट्यूब में एक ही नंबर दिया जाता है, ये देखिएगा seven two one zero one two four two eight nine, ये जो नंबर मैंने दिया है इस पे आप अपना नाम, date of birth, time of birth भेजते हैं। ये नंबर मित्रों हमारा शत प्रतिशत ओरिजिनल है। उसके बाद ये जो नंबर आ रहे हैं, जो सेवन टू वन जीरो वन की सीरीज़ में आप देख रहे हैं, इन नंबर से हम कॉल करते हैं आपको, ठीक है। अलग-अलग नंबर से मैं कॉल करता हूं ताकि एक ही नंबर में इतने सारे व्हाट्सएप ना हो जाए, इतने सारे चीज़ें ना हो जाए, तो हम अलग-अलग दिन में अलग-अलग नंबर पर आपसे टेलीफोनिक बात करता हूँ। तो नंबर देख लीजिए, आप इन नंबरों को सेव रख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि यही नंबर हमारे संस्थान।